So uh, now we will talk about creativity in early childhood children. Creativity is a very important phenomena. आने वाली ज़िंदगी में जितना कोई क्रिएटिव होता है उतना वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकता है अपने लिए और नेशन के लिए। आइंस्टाइन कहते हैं कि imagination is more important than knowledge. मतलब उनका ये ख्याल था कि आप चीज़ें लोगों को सिखाएं नहीं बल्कि उनको अपने से इल्म खुद सीखना सिखाएं और ख़ुद इमेजिन करना, क्योंकि जो उनका ख्याल था कि नॉलेज महदूद है जबकि इमेजिनेशन महदूद नहीं है, वो तो खलाओं तक और समंदरों तक भी जा सकता है, इसलिए सारा कुछ इमेजिनेशन के अंदर आ जाता है। तो नॉलेज तक महदूद ना करें, इमेजिनेशन की तरफ ले जाएं। सो वो कहते थे imagination is the door to possibilities, it is where creativity, ingenuity and thinking outside the box begin for child development. तो Creativity ये है कि बच्चों को जब हम फ्री प्ले की बात कर रहे थे तो हम ये कह रहे थे कि बच्चों को हमें आज़ाद छोड़ना चाहिए कि वो अपनी मर्ज़ी से क्या करना चाहते हैं, क्या बनाना चाहते हैं, क्या ऐसा स्ट्रक्चर है, क्या ऐसी तस्वीर है, क्या ऐसी अपनी बॉडी मूवमेंट है, कोई कुछ भी उनकी हरकत व सकनात हैं, ख्वाह वो फिज़िकल हैं, मेंटल हैं और सोशल हैं, वो ख़ुद से करें तो वो एक क्रिएटिव चीज़ें करेंगे, वो इमेजिन करेंगे। So imaginative and creative play is how children learn about the world. ये एक मजमूई तौर पर एक होलिस्टिक उनकी डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है कि वो पूरी दुनिया की हर चीज़ को अपनी मर्ज़ी से इमेजिन कर सकें, what ever they observe. अब ऐसा है कि there are few suggestions for nurturing the child's imagination and creativity. अब ये इमेजिनेशन हम उनमें कैसे पैदा कर सकते हैं? तो सबसे पहला तो ये है कि स्पेंड टाइम आउटडोर्स। हम बार बार नेचर का जिक्र करते हैं, बच्चों को नेचर में खुला छोड़ दें। कैसे भी कोई बिल्डिंग्स हैं, कोई ग्रास है, कोई जंगल है, कोई बीच है, आप उनके उनको खुला छोड़ें, खेतों में छोड़ें, दरख्तों में छोड़ें, ताकि वो अपने आप को दुनिया, अपनी नेचर की चीज़ों के साथ एसोसिएट करें और इमेजिन करना सीखें। फिर इन्वेंट सिनेरियोज, कुछ ऐसी सिचुएशन आप भी बनाएं और कुछ बच्चों को बनाने के लिए कहें कि जिन सिचुएशंस को फिर वो खुद हैंडल भी कर रहे हों और ख़ुद उसको इमिटेट भी कर रहे हों और उसमें कोई रोल प्ले कर रहे हों। फिर वर्बल एक्टिविटीज़, जैसे अच्छा अब मैं आपको कहानी सुनाती हूँ, अब आप मुझे अपनी कहानी सुनाएंगे, आज मुझे अपने दिन के बारे में बताएंगे, आप बताएंगे कि अगर ऐसा होता तो क्या होता और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर क्या करते आप, आपके पास दूसरी ऑप्शन क्या थी, आप और क्या करते। तो हम कुछ वर्बल ऐसे एक्सचेंजेस या डायलॉग्स भी कर सकते हैं अपने बच्चों के साथ जिसमें वो क्रिएटिव टॉक करेंगे आपके साथ, कुछ बताने की कोशिश करेंगे। जैसे आप उनके सामने कोई टॉय या कोई चीज़ रख देते हैं, और उनको इसको एक्सप्लेन करने को कहते हैं, ये क्या है, आपको कैसा लग रहा है, ये जो बादल है क्या ये भालू की तरह नहीं दिख रहा, ये क्या चीज़ है, आप इसको किस शक्ल में देखते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता बच्चों को इमेजिन करने की आदत पड़ जाएगी, हर चीज़ को एक नए जाविये से देखने की उसको आदत डालें। इसी तरह आर्ट एक्टिविटीज़, अच्छा आओ हम अब ये बनाते हैं, अब आप कागज़ से मेंढक बना रहे हैं, अब हम कप से कुछ खिलौना बना रहे हैं, या हम तस्वीर बना रहे थे, या हम दो दायरों से मिलके स्नोबॉल बना रहे हैं। कुछ चीज़ें आप इनिशिएट करेंगे, फिर बच्चे उसको आगे ले जाएंगे, क्योंकि फिर वो उनको एक डायमेंशन मिल जाएगी कि अच्छा इस तरह से हमने सोचना है। फिर ये कि हमें लिटरेसी एक्टिविटीज़, क्या अभी हमने कुछ वोकेबलरी दोहराई, कभी हम उसको सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं, कभी कुछ वो बता रहे हैं, कभी कुछ वो पूछ रहे हैं, तो कुछ अल्फाज का इस्तेमाल आप करेंगे और कुछ बच्चे अपनी वोकेबलरी आपको सुनाएंगे। फिर हम उनसे ओपन एंडेड क्वेश्चन भी पूछेंगे, अच्छा भाई तुम क्या सोचते हो इस बारे में, फ़लाँ खाना आपको अच्छा नहीं लगता तो क्यों नहीं लगता, इसके अंदर क्या होना क्या चाहिए, इसको हमें कैसे बनाना चाहिए जो आपको बहुत अच्छा लगे, या सब्जियां कैसी होती हैं, फल कैसे होते हैं, बाकी चीज़ें कैसी हैं, उसके ऊपर उससे गुफ्तगू की जा सकती है। एक बड़ी ज़बरदस्त बात है इसके अंदर कि आप उनका स्क्रीन टाइम ख़त्म करें। हम ये समझते हैं कि कार्टून देख के या गेम्स खेल के हमारे बच्चे बहुत बेहतर, बड़े तेज़ हो रहे हैं, बड़े शार्प हो रहे हैं, ज़हीन हो रहे हैं और वो बहुत कुछ हासिल कर रहे हैं। दर हकीकत वो कंट्रोल हो रहे हैं थ्रू दैट कार्टून. देखिए जो उसकी स्पीड है कार्टून के अंदर चलने वाली, तेज़ तेज़ चलती हैं चीज़ें, तेज़ तेज़ रंग हैं, उनकी स्टोरीज़ हैं, वो आपके बच्चे को कंट्रोल कर रहे हैं। वो अपने कैरेक्टर अब अपनी मर्ज़ी से नहीं सोच सकता। जब कभी वो स्क्रीन पे देखता है तो उसके जहन में कोई कैरेक्टर आएगा भी तो वो उसको उसी नज़र से देखेगा। अब बच्चे आपको निंजा, सुपरमैन और बारबी डॉल बनते दिखाई देते हैं। वजह इसकी यह है कि अब वो खुद से इमेजिन नहीं कर सकते, वो चीज़ें उनके सामने हैं और वो उन्हीं को इमिटेट करेंगे, उनसे बाहर निकलना उनके लिए बहुत मुश्किल है। तो आप क्यों उनको कंट्रोल करना चाहते हैं? आप उनको फ्री प्ले की अपॉर्चुनिटी दें। तो हम जब उनका स्मार्टफोन जो आजकल बच्चों के हर वक्त हाथ में है, उनको फिज़िकल गेम्स की तरफ लगाएं, वो खुद रोल प्ले करें, वो खुद अपनी कहानियाँ बनाएं ज़्यादा वक्त। अब देखिए अगर थोड़ा बहुत कोई ऐसा कंट्रोल टाइम है तो भी हमें ज़्यादा वक्त उनको फ्री प्ले में देना चाहिए।